Reserve Bank of India ने 2000 रुपए के नोट पर बड़ा फैसला लिया है RBI जल्द ही पूरे देश से 2000 रुपए का नोट वापस लेगा जी हाँ लेकिन इस मामले में अभी भी पेच है RBI ने ये भी साफ किया है कि 2000 रुपए का नोट legal tender के तौर पर जारी रहेगा Reserve Bank 2000 का नोट circulation से वापस लेगा लेकिन मौजूदा नोट अमान्य नहीं होंगे वहीं RBI ने बैंकों को निर्देश दिये हैं कि 30 सितंबर तक इन नोटों को बदलते रहे यानि कि Reserve Bank ने बैंकों को 30 सितंबर 2023 तक 2000 रुपए के नोट जमा करने और बदलने की सुवधा देने को कहा है इसके साथ ही केंद्री Reserve Bank ने बैंकों से 2000 रुपए का नोट देना ततकाल प्रभाव से बंद करने को कह दिया है मतलब यह हुआ कि अगर आपके पास 2000 रुपए के नोट है तो टेंशन लेनी की जरूरत नहीं है